Hello friends, welcome back to AK Singh study YouTube channel. आपके Third Semester में जो मैथ है उसमें आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। बहुत लोगों को कमेंट आ रहा है कि आप मैथ नहीं पढ़ा रहे हैं, तो इसलिए मैंने मैथ की प्रॉपर वीडियोस आपको प्रोवाइड कराने वाला हूं। सबसे पहला चैप्टर जो आपका दे रखा है अनुपात, समानुपात, अनुलोम, प्रतिलोम, समानुपात का अर्थ और सना समानुपाती राशियों में बाह्य और मध्य पदों में जो संबंध है उसको भी डिफाइन किया है मैंने इस वीडियो में आपको, ठीक है। आप लास्ट तक इस वीडियो को देखते रहिए। और साथ ही आपको मैथ्स के कंप्लीट नोट्स चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन है, लिंक है, तो वहाँ पर से आप डाउनलोड कर सकते हैं इसकी पीडीएफ, ठीक है। तो वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए आप इसके, आपको सारे के सारे चैप्टर का पीडीएफ मिलेगा, ये नहीं है इंडिविजुअल नहीं मिलेगा, सभी चैप्टर का मिलेगा आपको, ठीक है। तो बने रहिए वीडियो पर और स्टार्ट करते हैं। और यहाँ जो आपको सीखने को मिलेगा सबसे अच्छा और सबसे आसान तरीका सीखने को मिलेगा गणित का, ठीक है। आप लोगों को दिक्कत आती है, कुछ ज़्यादातर हमारी जो बहन हैं उनको दिक्कत आती है कि वो समझ नहीं पाती हैं गणित को किस तरह से पढ़ें, ठीक है। उसी लिए हमने ये वीडियो प्रॉपर तरीके से बनाई है, बहुत ही आसान वे में बनाई है, खुद अपने नोट्स बनाए हैं, किसी का कॉपी नहीं किया है, ठीक है। बिल्कुल प्रॉपर नोट्स मिलेंगे आपको। कोई भी दिक्कत हो कमेंट कीजिए, और साथ ही व्हाट्सएप नंबर तो आपके पास होगा ही, नहीं है तो आप कमेंट में कर दीजिए, मैं आपको व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा, वहाँ से आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है। और साथ ही आपको यदि कोई प्रश्न में दिक्कत आ रही है तो आप उसके लिए भी हमें व्हाट्सअप कर दीजिए, हम उसका सॉल्यूशन आपको प्रॉपर तरीके से दे देंगे, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं अपने फर्स्ट चैप्टर की ओर। तो हमारे फर्स्ट चैप्टर में हमारा फर्स्ट पॉइंट होता है अनुपात। अनुपात कहते किसे पहले ये जान लेते हैं। दो समान राशियों को कितने गुना के रूप में व्यक्त करना है अनुपात कहलाता है। कितने गुना के मतलब कि एक का गुना करेंगे दो, तो हमारा कितना हो गया, ये दो गुना हो गया, एक का डबल हो गया, मतलब कि डबल ट्रिपल को जो हम कहते हैं वो गुना कहते हैं, ठीक है। रूप में व्यक्त करते हैं अनुपात कहलाता है। अनुपात को चिन्ह द्वारा प्रदर्शित करते हैं, किस चिन्ह द्वारा, इस चिन्ह द्वारा, मतलब कि डबल डॉटेड के द्वारा हम प्रदर्शित करते हैं। और राशियां क्या होती हैं, हम राशियों की बात हमने नीचे आपको दिखा दी है, kilogram, gram, metre, litre, centimetre, ये जो होती हैं हमारी राशियां होती हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको अनुपात को डिफाइन कर देंगे जब हमें इसकी डेफिनेशन लिखने के लिए आएगी एक नंबर में या दो नंबर में। दो नंबर में आएगी तो आपको उदाहरण भी देना पड़ेगा, ठीक है। तो उदाहरण इस तरह से दे सकते हैं आप, राम के पास दो किलो दाल थी, ठीक है, और श्याम के पास दस किलो दाल थी, तो दोनों का हमने अनुपात देखना है, तो राम का दो लिख दिया, श्याम का दस लिख दिया, ठीक है। तो आता है दाल का अनुपात जो होगा, यानी राम और श्याम के पास जो दाल है उनका अनुपात जो होगा दो अनुपात दस होगा, ठीक है। दो से भाग देंगे तो हमारा क्या उतना जाएगा, दो एकम दो और दो पंजे दस, यानी एक अनुपात पाँच जो हो जाएगा हमारा दालों का अनुपात हो जाएगा जो राम और श्याम के पास है, ठीक है। तो नेक्स्ट बात करते हैं हम साथ ही अपने अनुपात दो संख्याओं को भाग द्वारा तुलना है। यदि हम डेफिनेशन वो ना लिखना चाहें तो ये भी लिख सकते हैं, अनुपात दो संख्याओं का भाग द्वारा तुलना है। जब कोई संख्या ए दी हो और दूसरी संख्या बी दी हो, ठीक है, पहले संख्या मान लीजिए हमने ए दे रखी है, दूसरी बी दे रखी है, जहाँ से जैसे कि वहाँ दो और दस दे रखा था, ठीक है, राम और श्याम के केस में यहाँ ए और बी मान लिया हमने, अतः ए बी का अनुपात जो होगा ए अपॉन बी यानी ए इस टू बी हो जाएगा या ए अनुपात बी हो जाएगा। ये हमारा प्रथम पद कहलाता है, सबसे पहले जो लिखे हैं प्रथम पद और दूसरा वाला द्वितीय पद कहलाता है, ठीक है। लास्ट आगे आपके आएंगे तृतीय चतुर्थ पद भी आएंगे तो उनके बारे में डिस्कस करेंगे, वो बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आगे बात करते हैं हम अपनी व्युत्क्रमानुपातिक क्या होता है। व्युत्क्रमानुपातिक का मतलब होता है उल्टा, मतलब कि किसी चीज़ को जैसे कि हमने यहाँ लिख दिया हमने छः सात, ठीक है, इसे उल्टा करना है तो सात छः लिखेंगे। ये नहीं है इसे सात को उल्टा बना दिया इस तरीके से नहीं, इसे हमने अपोजिट कर दिया, नहीं रिवर्स कर दिया, सात छः सात की जगह हमने सात छः कर दिया। तो ये हमारा व्युत्क्रमानुपाती होता है अपनी इस चैप्टर के अंतर्गत, क्योंकि व्युत्क्रमानुपाती होता है अलग अलग तरीके से अलग अलग यूज़ किया जाता है, लेकिन इस चैप्टर के अंतर्गत रिवर्स के लिए यूज़ किया जाएगा। उदाहरण में तीन अनुपात दो का व्युत्क्रमानुपाती क्या होगा, तीन अनुपात दो का जो होगा व्युत्क्रमानुपाती दो अनुपात तीन होगा, ठीक है। सीधे सीधे आपको एक नंबर में दे दिया जाएगा, तो आपको बस तीन अनुपात दो का दो अनुपात तीन लिखना है, ज़्यादा सोचने समझने की बात है। इसी तरह के सिंपल क्वेश्चन आएंगे, सब कुछ मैं आपको बताता जा रहा हूँ हाथों हाथ, ठीक है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है अलग से आपको। आप ये पढ़ लीजिए मेरे नोट्स, आप हंड्रेड परसेंट पच्चीस में से पच्चीस नंबर लाएंगे, ठीक है। तो आगे बात करता हूँ मैं समानुपात की। समानुपात क्या होता है, दो समान अनुपात को समानुपात कहते हैं। दो समान जो होते हैं अनुपात, अनुपात हमने बताया आपको, ठीक है, टू इस टू थ्री था, और दो समान अनुपात को समान, दो समान अनुपातों को समानुपात कहते हैं। समानुपात को डबल चिन्ह मतलब कि डबल अनुपात इस तरह से हम दर्शाते हैं, ठीक है, इस तरह से दर्शाते हैं। उदाहरण के लिए हम क्या छः अनुपात पंद्रह और दस अनुपात पच्चीस जो है हमारे समानुपात पे हैं, इसकी पहचान करनी है समानुपात में है या नहीं है। तो हमने सिक्स को हमने ए मान लिया और पंद्रह को हमने बी मान लिया, इसी प्रकार से हमने जो मान लिया दस को सी मान लिया और पच्चीस को D मान लिया। समानुपात के लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए ये मैं बात को बताऊंगा, पहले समानुपात में है या नहीं है इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे जिससे कि आपको समझने में थोड़ी सी आसानी हो। तो ए अनुपात बी ले लिया जिससे हमने वहाँ लिया था राम और श्याम के केस में, वैसे ही हम डिस्कस करेंगे इसे। छः छः बटा पंद्रह ले लिया हमने, इसी प्रकार से इसे सॉल्यूशन किया तो हमारा कितना कितना बच गया, दो बटे पाँच बच गया। इसी प्रकार से हमने इस चीज़ को भी सॉल्यूशन किया तो ये हमारा दो बटे पाँच बचा। कैसे बचा, दस बटे पच्चीस का सॉल्यूशन करेंगे, पाँच से डिवाइड करेंगे, पाँच दूनी दस और पाँच पंजे पच्चीस, तो यानी दो बटे पाँच बच जाएगा ये भी। तो अब देखना है समानुपात में है या नहीं है।
देखते हैं अब। अतः ए अपॉन we और सी अपॉन D जो हमारे बराबर आ रहे हैं, दो अनुपात पाँच और दो दो बटे पाँच और दो बटे पाँच हमारे बराबर आ रहा है। तो यदि हम कह सकते हैं कि ये समानुपात में है, समानुपात का मतलब मैंने आपको डेफिनेशन के थ्रू बताया था अभी, आपको ध्यान होगा, समान अनुपात हो, यानी अनुपात उनके बीच में समान हो, जैसे कि दो अनुपात पाँच और दो अनुपात पाँच, यानी ए इस टू we और या ए अनुपात वी समानुपात है सी अपॉन D के, ठीक है, सी अनुपात D के बराबर। तो ये हमारे क्या समानुपात में डिस्कस हो जाएंगे। नेक्स्ट बात कर, करते हैं अनुलोम, ठीक है। अनुलोम अनुपात क्या होते हैं? अनुलोम का मतलब होता है एक जैसे, मतलब कि समान या बराबर कह सकते हैं हम। तो यदि पूर्व पद पदों का अनुपात समान हो तो अनुलोम प्रतिलोम अनुलोम अनुपात कहलाते हैं। जैसे कि उदाहरण में दे रखा है हमारा चार अनुपात पाँच अनुपात चार, यानी इसमें तीन अनुपात दे रखे हैं, लेकिन इसमें एक चीज़ सेम दिख रही होगी आपको, चार और चार दो जगह दे रखा है, ये समानुपात है, ठीक है। समानुपात का मतलब क्या है? समान अनुपात है दोनों के अंदर। लेकिन ये प्रतिलोम अनुपात जो होंगे हमारे, ये अनुलोम प्रतिलोम होंगे, ठीक है, अनुलोम अनुपात होंगे यानी एक जैसे होंगे। तो यहाँ पाँच वाला डिफरेंस हो जाएगा, पाँच वाले को नहीं गिनेंगे, लेकिन दो ही हमारे सेम हो जाए, यानी पूर्व पद के पहले वाले पद के इस पद के बराबर कोई सा भी आ जाए, दूसरा आ जाए या तीसरा आ जाए या चौथा आ जाए, तो हमारा अनुलोम अनुपात कहलाएगा। प्रतिलोम अनुपात मैंने आपको बताया था अभी, ठीक है, व्युत्क्रम अनुपात यानी फिर उल्टा, ये वाला बताया था आपको, ध्यान होगा। तो ध्यान रखें, इसका नाम हमें तीन प्रकार से पता चलता है, प्रतिलोम अनुपात, व्युत्क्रम अनुपात और उल्टा, ठीक है, तीनों एक ही चीज़ के नाम है। यानी आपको दो बटे तीन यानी दो अनुपात तीन लिखने को मिल जाए, दिखा हुआ मिल जाए, तो पूछे प्रतिलोम अनुपात तब भी आप तीन अनुपात दो लगाएंगे, पूछे व्युत्क्रम अनुपात तब भी आप तीन अपॉन वो तीन अनुपात दो लगाएंगे, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना वर्डों को देखकर, तो वर्ड मैं भी आपको बता रहा हूँ, प्रतिलोम अनुपात, व्युत्क्रम अनुपात या उल्टा कह दे तो हम सेम इसी तरह से लिखेंगे। सनुपात, समानुपात और इसके मध्य पदों में संबंध क्या होगा? समानुपात और इसके मध्य पदों में समानुपात का चिन्ह हमने ये बताया था, इसे बराबर से भी प्रदर्शित करते हैं, यानी इक्वल टू से प्रदर्शित कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमारे चार पद दे रखे हैं, ठीक है। तो ये हमारे ए और D जो होंगे लास्ट वाले, ये बाह्य पद होंगे, यानी बाहर की तरफ है तो बाह्य पद होंगे, ठीक है। राइट से भी लेफ्ट से भी दोनों तरफ क्या है, बाहर की तरफ है। और हमारा बी और सी जो है हमारे अंदर की तरफ है, यानी बीच में है, तो इसे हम मध्य पद का नाम दे दिया और इन दोनों को हमने बाह्य पद का नाम दे दिया, ठीक है। इन दोनों को हमने बाह्य पद का नाम दे दिया, यानी A upon B equal to C upon D. बाह्य पदों की गुणा बराबर होगी मध्य पदों की गुणा, ध्यान रखना हमेशा।
ठीक है, कुछ ज़्यादा नहीं है, आप इन चीज़ों को याद करेंगे तो आपको याद हो जाएगा। ठीक है, तो प्रथमानुपातिक ज्ञात करने के लिए नहीं, पहला पद हमारा ना दिया हो यानी ए ना दिया हो तो हम कैसे ज्ञात करेंगे, तो कुछ नहीं है, जैसे कि मैंने बत, आपको बताया बाह्य पदों का गुणनफल बराबर होगा आंतरिक पदों का गुणनफल या मध्य पदों का गुणनफल। ठीक है, इस तरह से हमने लिया और इसके लिए हमारा ये फॉर्मूला निकल के आया। कैसे निकल के आया आपको पता ही है, एक्स इज टू वी और सी इज टू D लिखा हमने, यहाँ पर इस टू का चिन्ह आएगा, अनुपात का रह गया। ठीक है, तो यहाँ एक्स अपॉन we लिखा और सी अपॉन D लिखा, तो एक्स का मान जो हमारा निकल के आया फाइनली, इसके द्वारा हम कोई भी अपना प्रथम पद ज्ञात कर सकते हैं। आप पूछ ले द्वितीय पद कैसे ज्ञात करेंगे, द्वितीय पद ज्ञात करने के लिए हमें ऐसे ही करना पड़ेगा, x को मान लेंगे हम, x यानी b की जगह x मान लेंगे, इस तरह से इसको करेंगे और लास्ट में हमारा फाइनल रिजल्ट जो निकल के आएगा x equal to A upon A into D upon C, यानी हमने b का मान निकाला, ये v का मान है, ठीक है, v नहीं दिया होगा हमें तब निकालना पड़ेगा। यदि c का पूछ ले यानी तृतीय अनुपाती पूछ ले तब कैसे करेंगे, तब भी ऐसे ही करेंगे, c की जगह x रख लेंगे और इसे फॉर्मूला हमारा बना लेंगे x equal to A upon D. A कैसे बन जाएगा, इन दोनों की मल्टीप्लाई हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तब बनता है ये जाके। ठीक है, तो ध्यान रखना है इक्वल टू बीच में लगाओ तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं। चतुर्थ अनुपाती की बात करेगा तो इसी तरह से बात करेगा, x last में ले लेंगे आप क्योंकि फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ। ठीक है, तो हमारा ये निकल के आएगा v into C upon A. ठीक है, D पूछ रहा है तो हमने D की जगह x लिख लिया है। इसी प्रकार से मध्य अनुपाती पूछता, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा आने वाला क्वेश्चन है ये, एक नंबर में भी आता है, दो नंबर में भी आता है। और मध्य अनुपाती का दूसरा नाम जो हमारा वितता अनुपाती है, इसे कहते क्या है, इसकी डेफिनेशन लिखने के लिए आगे तो कैसे लिखेंगे, यह समानुपात का विशेष रूप है। किसका, समानुपात का विशेष रूप है। यदि समानुपाती संख्याओं में मध्य पद अर्थात द्वितीय और तृतीय पद, मध्य पद का मतलब क्या है, मैंने आपको बताया था बीच के जो होते हैं, द्वितीय और तृतीय पद बराबर हों तो ऐसी संख्या विततानुपाती कहलाती है। उदाहरण के लिए ए अनुपात बी और बी अनुपात सी दे रखा है, ठीक है, इसमें जो दे रखा है हमारा मध्य अनुपाती वी जो है हमारे समान है, अभी मैंने आपको डेफिनेशन पढ़वाया था वैसे ही है। तो इसे ज्ञात कैसे करेंगे, ज्ञात करने के लिए हमारा एक फॉर्मूला छोटा सा वो याद करना है। वृत्तानुपाती में संबंध जो है हमारा इस तरह से वी वी ले लिया और लास्ट वाले बाह्य पदों का जो गुणनफल ले लिया अलग ले लिया, यानी कि ए इंटू सी जो हमने बाह्य पदों का गुणनफल जो लिया है ए सी लिया है, ठीक है, और आंतरिक पदों का गुणा यानी बी वी ले लिया है, ठीक है। तो वी बी का जो मतलब है हमारा यानी बी इंटू we जो होता है हमारा we square बन जाता है और ए इंटू सी जो हमारा ए सी ही रहेगा, ठीक है। यदि कोई भी पूछे आप तृतीय अनुपाती या तृतीय अनुपाती नहीं मध्य अनुपाती पूछे या वित्तानुपाती पूछे तो ठीक सीधे v का मान ऐसे ही रहने देंगे और जो पहला पद दे रखा होगा और जो दूसरा पद दे रखा होगा उसकी गुणा यानी उसकी गुणा कर देंगे और लास्ट में स्क्वायर रूट निकाल लेंगे और b यहाँ से हटा लेंगे, ठीक है। प्रश्न एक की बात करते हैं, एक संख्या 20 है और इसका मध्य अनुपाती 40 दे रखा है, तो दूसरी संख्या ज्ञात करनी है, इसमें मध्य अनुपाती दे रखा है उसने तो कोई बात नहीं है। बी ऐसे लिख दिया एज it is, हमने बी की जगह 40 रख दिया और बी का स्क्वायर भी है तो स्क्वायर करेंगे हम 40 का, यानी 40 को दो बार मल्टीप्लाई करेंगे। और इसी प्रकार से 20 है तो 20 इंटू सी लिखा है हमने, ठीक है, क्योंकि हमें तीसरा पद नहीं पता, हमें तीसरा पद ज्ञात करना है। तो हमने सी का पद निकाला, 40 इंटू चालीस कर दिया, ठीक है। यहाँ से 20 से 20 दो बार जाएगा तो दो इंटू चालीस करा तो हमारा 80 आ गया, नहीं द्वितीय जो पद आ गया हमारा चालीस अस्सी आ गया, ठीक है। इसी प्रकार से दूसरा क्वेश्चन का अनुपात का सरलतम रूप रखना है। सरलतम रूप का मतलब होता है शॉर्ट रूप में लिखना है, यानी छोटे रूप में लिखना है। पच्चीस अपॉइंट चालीस था, पच्चीस अपॉइंट चालीस को हमने वटे में यानी भिन्न के रूप में लिख लिया और साथ ही हमने पाँच से डिवाइड करा, पाँच पंजे पच्चीस और पाँच अट्ठे चालीस, यानी पाँच अनुपात आठ और नहीं कट सकता, इससे ज़्यादा नहीं कट सकता, तो इसलिए हम पाँच अनुपात यहीं पर शॉर्ट कर दिया और यहीं पर इसका आंसर लिख दिया। इसी प्रकार से छत्तीस चालीस लिया और छत्तीस चालीस को भी हमने भिन्न के रूप में लिख दिया, यानी फ्रैक्शन के रूप में लिख लिया और भाग करा हमने, ठीक है। तो हमारा भाग करके फाइनली जब तक भाग कर, जब तक भाग होती रहेगी तब तक हम करते रहेंगे, लेकिन सेम ही नंबर्स होने चाहिए, सेम ऊपर ही उसी नंबर पे हो और नीचे भी उसी नंबर से हो। तो लास्ट में हमारा फाइनल रिजल्ट निकल के आया तीन अनुपात दो। बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। ये एग्जाम्पल मैंने इसलिए नहीं है जिससे कि आप कहें कि हमने आपको बढ़ा तो दिया और साथ ही आपको समझ में नहीं आया, समझ में आ जाए और आपको उदाहरण इसके दिक्कत ना करें, इसलिए हमने आपको ये उदाहरण भी हाथों हाथ बता दिए हैं, ठीक है। तो इसमें पूछा है कौन बड़ा है, यानी कौन सी फ्रैक्शन जो है, कौन सा अनुपात जो हमारा बड़ा है, ये बताना है हमें। तो हमने सीधे सीधे इसे भिन्न के रूप में लिख लिया, पाँच बटे छः, तीन बटे चार, दो बटे तीन, सात बटे आठ। और साथ ही हमने इसमें एक काम कर दिया है, ये जो चीज़ हमारी अंश बटे हर जो होता है, हर जो है, इन सबको सेम करने के लिए हमने करा क्या, इनका एलसीएम लिया। एलसीएम जो हमारा आया ट्वेंटी फोर आया, ट्वेंटी फोर को सबके नीचे लिख लिया, छः चौक चौबीस होते हैं, कितने होते हैं, चार से मल्टीप्लाई करी तभी तो चौबीस हुआ, तो चार से मल्टीप्लाई ऊपर कर देते हैं। इसी प्रकार से हमने छः से मल्टीप्लाई करी तभी तो छब्बीस हुआ, चौबीस हुआ, ठीक है। फिर इसका तीन से मल्टी, तीन की हमने तीन अट्ठे चौबीस, आठ से मल्टीप्लाई करी तो ऊपर भी हमने उसी नंबर से मल्टीप्लाई कर दी। साथ ही हमारा जो निकल के आया फाइनल रिजल्ट बीस चौबीस, अट्ठारह चौबीस, सोलह चौबीस और इक्कीस चौबीस। जो हमारा सबसे बड़ा है वो हमारा इक्कीस चौबीस है, अर्थात इक्कीस चौबीस का मतलब जो था हमारा सात अनुपात आठ था। कितना था, सात अनुपात आठ था। तो हमारा इसका आंसर भी हमारा सात अनुपात आठ होगा, क्योंकि इसमें पूछ रहा था कौन सा बड़ा है।
आपके लिए कुछ प्रश्न है, जिन प्रश्नों को आप सॉल्व कीजिए और साथ ही आपसे सॉल्व नहीं होते हैं तो आप हमें व्हाट्सअप कर दीजिए और अपना आंसर जो है सभी क्वेश्चन का हमें कमेंट में कीजिए। हो सकता है तो सभी क्वेश्चनों का आंसर जो आपको दें एक ही कमेंट में दे दें, मतलब कि सभी के लिए अलग अलग कमेंट ना करें जिससे कि हमें दिक्कत ना हो, हम आपके सभी क्वेश्चन को एक साथ पढ़कर एक साथ उसका आंसर बता सकें कि आपने सही बताया। ठीक है, अनुपात का सरलता रूप बताना आपको। पहले प्रश्न में मैंने इसके पार्ट दो कर दिए हैं, दो पार्ट दो भागों में डिवाइड कर दिया, मतलब कि दो क्वेश्चन बना दिए एक क्वेश्चन के अंतर्गत। ठीक है, फर्स्ट और सेकंड दोनों बताने आपको। मध्य अनुपात ज्ञात करना है तीस और अड़तीस अट्ठाईस का। और तीसरा क्वेश्चन जो है आपका दो अनुपात का व्युत्क्रम अनुपात लिखना है और कौन सा बड़ा है अनुपात में, तीन अनुपात आठ, सात अनुपात पाँच और चार अनुपात ग्यारह, इन सभी का आपको बताना है। तो आज की वीडियो में इतना ही था दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे और नेक्स्ट जो आपका मैथ का चैप्टर है उसके बारे में डिस्कस करेंगे और पूरा डिस्कस करेंगे, पूरा बताएंगे आपको जैसे कि इस वीडियो में बताया है। ठीक है, और साथ ही आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप चैनल के नीचे यानी इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है बॉक्स है वहाँ से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने आपको बताया कि इसका पीडीएफ आपको एक चैप्टर का नहीं मिलेगा, सभी चैप्टर का मिलेगा। ठीक है, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए और उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, नीचे लिंक पर क्लिक करना है। ठीक है, तो आपको वीडियो पसंद आया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही हमारे वीडियोस देखते रहिए। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों।